Hello friends, I am Anu Sharma and this is CIVIL SECTION. Welcome you all here. Friends, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 7 Science का Chapter 16, जिसका नाम है वाटर अ प्रीशियस रिसोर्स। यानी इस चैप्टर में हम जानेंगे कि पानी हमारे लिए इतना प्रीशियस क्यों है। लेकिन इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम देखेंगे कि इस चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखेंगे पानी के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स कौन से होते हैं और वाटर के यानी पानी के सोर्सेज कौन-कौन से हैं, यानी कहाँ से हमें पानी मिलता है। उसके बाद हम देखेंगे कि जो ह्यूमन कंजम्पशन है उसके लिए अभी कितना पानी अवेलेबल है, यानी कितना पानी बचा है। फिर हम देखेंगे कि किस तरीके से लोगों को पानी की सप्लाई होती है, यानी वाटर सप्लाई किस तरीके से होती है। फिर हम जानेंगे कि ग्राउंड वाटर जो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सोर्स है पानी का, और वो क्यों है वो भी हम इसी चैप्टर में समझेंगे। उसके बाद हम देखेंगे वाटर टेबल का मतलब क्या होता है। फिर हम जानेंगे कि जो वाटर टेबल है वो डिप्लीशन में जा रही है, यानी लगातार कम होती जा रही है, तो उसके कारण क्या हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि वाटर स्कार्सिटी जो होती है, यानी पानी की कमी होती है, उसके कारण क्या हैं, कौन-कौन से मेथड्स हैं जिसके थ्रू हम वाटर स्कार्सिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि जब वाटर स्कार्सिटी होती है, यानी पानी की कमी होती है, तो उससे लोगों की ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है। उसके बाद हम देखेंगे कि पानी की कमी का असर प्लांट्स पर क्या पड़ता है, यानी प्लांट्स के ऊपर पानी की कमी का क्या असर होता है। उसके बाद हम देखेंगे कि वाटर कंजर्वेशन का मतलब क्या है और किस तरीके से हम पानी को कंजर्व कर सकते हैं, कैसे उसको संरक्षित कर सकते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आइए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स वाटर जो है ये बहुत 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 ही ज़्यादा प्रीशियस रिसोर्स है, इसके बिना हम अपनी लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते, राइट। तो वाटर एक ऐसा सब्सटेंस है जो तीनों के तीनों फॉर्म में अकर होता है, यानी पानी आपको सॉलिड फॉर्म में भी मिलता है, लिक्विड फॉर्म में भी मिलता है और गैशियस फॉर्म में भी मिलता है, राइट। तो सॉलिड फॉर्म में किस तरीके से मिलता है, जो आप आइस देखते हैं या आइस क्यूब्स देखते हैं वो वाटर की सॉलिड फॉर्म है। और लिक्विड फॉर्म तो हमें पता ही होता है, जो हम लिक्विड फॉर्म ड्रिंक करने के लिए पर्पज़ से यूज़ करते हैं वो लिक्विड फॉर्म होता है। और जो वेपर होता है यानी भाप जो होता है वो गैसियस फॉर्म होता है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स पानी हमें मिलता कहाँ से, यानी पानी के सोर्सेज कौन-कौन से हैं, तो पानी के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं, वो है एक तो सरफेस वाटर और दूसरा है अंडरग्राउंड वाटर। सरफेस वाटर का मतलब ये है जो सरफेस की यानी अर्थ का जो सरफेस है उसके ऊपर में मिलता है, जैसे रेन, रिवर, लेक, सी, तो ये सारा का सारा पानी जो है ये सरफेस वाटर में आता है। और अंडरग्राउंड वाटर मतलब ज़मीन के नीचे जो पानी अवेलेबल है उसको हम अंडरग्राउंड वाटर बोलते हैं। तो अंडरग्राउंड वाटर के सोर्सेज कौन-कौन से हैं, वो है वेल्स यानी कुएँ, ट्यूबवेल्स और स्प्रिंग्स। तो फ्रेंड्स ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं जो कि है surface water and underground water. तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि वाटर के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स कौन से हैं और वाटर के इंपॉर्टेंट सोर्सेज कौन कौन से हैं, राइट। तो अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे कि जो वाटर अवेलेबल है ह्यूमन कंजम्पशन के लिए वो कितना है। तो फ्रेंड्स, आपने ये चीज़ सुनी होगी कि हमारे अर्थ को ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। ब्लू प्लेनेट कहने के पीछे रीज़न क्या है कि अगर आप अर्थ को स्पेस से देखते हैं, यानी अर्थ के बाहर से देखते हैं, तो अर्थ आपको ब्लू नज़र आती है, यानी कि उसका रंग जो है वो नीला नज़र आता है। उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे रीज़न ये है कि जो हमारी अर्थ है उसके ऊपर बहुत सारा पानी है और पानी की वजह से ही उसका जो रंग है या उसका जो कलर है वो ब्लू नज़र आता है, इसीलिए अर्थ को ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, अब दूसरा क्वेश्चन रेज होता है कि जब हमारी अर्थ पर इतना पानी अवेलेबल है तो हम ऐसा क्यों बोलते हैं, क्या रीज़न है हम ये बोलते हैं कि हमारे पास पानी बहुत कम है और पानी को कंजर्व करना चाहिए। तो उसी का रीज़न आज हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम टोटल वाटर अवेलेबिलिटी की बात करें अर्थ के ऊपर, तो अर्थ में यानी सीज में और ओशंस के अंदर लगभग 97% वाटर जो है वो स्टोर है। लेकिन ये 97% पानी जो है ये अनफिट फॉर ड्रिंकिंग और इरिगेशन है, यानी कि इस पूरे पानी को आप यूटिलाइज नहीं कर सकते। उसके पीछे रीज़न क्या है? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉल्टी है, यानी बहुत ज़्यादा खारा है। इतना खारा पानी है कि आप पी तो सकते ही नहीं हैं, आप उसे इरिगेशन तक नहीं कर सकते, आप उसे क्लीनिंग पर्पस के लिए भी यूज़ नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा सॉल्टी वाटर है, राइट। तो बच गया जो 3% पानी है, यानी 97% वाटर तो हमारा कहाँ पर मौजूद है? सीज में और ओशंस के अंदर। अब कितना परसेंट बच गया? अभी 3% पानी बच गया, राइट। तो ये जो 3% पानी है ये फ्रेश वाटर है, यानी इसको हम कंज्यूम कर सकते हैं, ऐसा पानी है। लेकिन इस 3% के अंदर भी बहुत कम पोर्शन ऐसा है जिसको हम सच में या रियल में यूज़ कर सकते हैं या कंज्यूम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम इस 3% को 100% लेट कर कर चलते हैं, यानी कि हमने मान लिया कि हमारे पास इतना परसेंट पानी जो है वो फ्रेश वाटर है, राइट। तो इस फ्रेश वाटर में से 68.7% टोटल फ्रेश वाटर जो है वो फ्रोज़न फॉर्म में है, यानी कि वो जमा हुआ है, जैसे ग्लेशियर या पोलर आइस कैप्स जो होते हैं वहाँ पर ये पानी जो है वो फ्रोज़न फॉर्म में है, और जो फ्रोज़न फॉर्म है उसको हम यूटिलाइज नहीं कर सकते, राइट। तो फिर हम कह सकते हैं कि अगर इस 3% वाटर को हम लोग 100% मान लें तो इस 100% में से 68.7% वाटर फिर से यूज़ करने लायक नहीं है, यानी उसको हम यूज़ नहीं कर सकते। अब कितना परसेंट बच जाता है? अब 30.1% जो फ्रेश वाटर है वो ग्राउंड वाटर है, और जो बच गया 1.2 परसेंट पानी है, इसमें से लगभग 0.9 परसेंट वाटर जो है वो सॉइल में मॉइस्चर की फॉर्म में है, इसको भी यूटिलाइज नहीं कर सकते हम लोग। यानी सॉइल के अंदर जो नमी होती है, जो मॉइस्चर होता है, क्या आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं? Not possible. इसके बाद इतना ही एयर के अंदर है और जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनकी बॉडी के अंदर है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो 1.2 परसेंट वाटर है इसको भी हम कंज्यूम नहीं कर सकते, राइट। अब कितना बच गया? अब बच जाता है 0.3 परसेंट वाटर, और वो कौन सा वाटर है? वो है फ्रेश वाटर। तो ये जो 0.3 परसेंट वाटर बचता है ये रिवर और लेक के अंदर है, राइट। तो हम कह सकते हैं कि बहुत ही टाइनी फ्रैक्शन यानी बहुत ज़्यादा कम फ्रैक्शन यानी लगभग 0.01 percent of total water is available for human use, यानी कि इंसानों के लिए टोटल में से यानी जितना भी पानी अवेलेबल है उसमें से लगभग 0.01 परसेंट वाटर ही ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बचता है। इसीलिए हम कहते हैं कि पानी बहुत ज़्यादा हमारे पास कम है और इसीलिए हमें इसको कंजर्व करना चाहिए, इसको वेस्ट नहीं करना चाहिए। और वाटर हम सब जानते हैं कि बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस रिसोर्स है, हम सर्वाइव नहीं कर सकते पानी के बिना, राइट। इसीलिए कहा जाता है कि पानी को बहुत अच्छे से यूज़ करना चाहिए, यानी कि उसको ओवर यूटिलाइज नहीं करना चाहिए, उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि हम लोग क्यों बोलते हैं कि पानी हमारे पास कम है, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे कि किस तरीके से लोगों को पानी की सप्लाई मिलती है, यानी वाटर सप्लाई किस तरीके से लोगों को मिल पाती है। तो फ्रेंड्स हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पानी की सप्लाई होती है, जिससे हमारी डोमेस्टिक नीड्स यानी जो हमारी घरेलू आवश्यकताएँ हैं वो पूरी होती हैं। तो इसका पहला तरीका कौन सा है? वो है म्यूनिसिपल वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा सीवर सिस्टम या फिर जो पाइप सिस्टम रहता है पूरा, वो पाइप सिस्टम जो है वो क्या है? वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वाटर का, यानी कि उन पाइप्स के थ्रू पानी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है हमारे घरों तक। इसके अलावा water tanker, wells and tubewells, canals and dams, ponds, lakes, rivers, springs, baoris, rain, snow, ये सारे के सारे जो हैं ये वाटर सप्लाई के डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज हैं, यानी इन सभी जगह से हमें पानी मिलता है, राइट। तो फ्रेंड्स ये आपने अपने आसपास भी देखा होगा कि हमें किस तरीके से पानी मिलता है। तो इसमें से म्यूनिसिपल वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, जो ऑलमोस्ट अब हर जगह पर यूज़ होता है, यानी म्यूनिसिपैलिटी के थ्रू वाटर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। और इसको पाइप लाइक स्ट्रक्चर जो पूरा होता है, यानी एक पूरा नेटवर्क होता है पाइप्स का, उसके थ्रू डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। और इसके अलावा कुछ और मेथड्स हैं जिसके थ्रू हमें वाटर की सप्लाई होती है, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये भी चीज़ समझ आ गई होगी कि किस तरीके से हमें वाटर सप्लाई होती है। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे कि जो ग्राउंड वाटर है वो एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सोर्स है पानी का, यानी कि पानी का जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सोर्स है वो ग्राउंड वाटर ही है।
तो इसमें कुछ हम इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ग्राउंड वाटर जब हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं, इसका मतलब ये है कि ज़मीन के नीचे जो पानी स्टोर्ड है उसी पानी को ग्राउंड वाटर कहा जाता है। तो इससे कुछ टर्म्स एसोसिएट होती हैं, वो टर्म्स कौन-कौन सी हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। और फ्रेंड्स, ये जो हम टर्म्स पढ़ने वाले हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इसमें से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है स्कूल स्टूडेंट्स के लिए, और जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं उनसे भी कई बार इन टर्म्स को पूछ लिया जाता है टिक द करेक्ट आंसर के अंदर, राइट। तो फ्रेंड्स, पहली जो टर्म है वो है इन्फिल्ट्रेशन। इन्फिल्ट्रेशन का मतलब क्या होता है? तो फ्रेंड्स, रेन वाटर जो होता है, यानी जो बारिश का पानी होता है, वो सॉइल के थ्रू सीप हो होकर नीचे जाता है और एक जगह पर जाकर वो स्टोर होता रहता है, राइट। तो ये जो पानी होता है ये लगातार सॉइल की डिफरेंट डिफरेंट लेयर से होकर जाता है और फिर एंड में जो हार्ड रॉक होती है उस हार्ड रॉक के पास में जाके ये स्टोर होता रहता है। अब जो लास्ट वाली लेयर होती है वहाँ पर काफ़ी सारे ग्रेवल्स और बहुत सारे पेबल्स वगैरह होते हैं, वहीं पे जाके ये जो पानी है इकट्ठा होता है। और ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हम लोगों ने चैप्टर 9 के अंदर बहुत डिटेल में पढ़ी है। तो फ्रेंड्स, आप पहले प्रीवियस वीडियोस को फॉलो करिए, यानी जो चैप्टर हम लोग कवर कर चुके हैं उनको पहले फिनिश कीजिए, जिससे कि आपकी यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग अच्छी बन सके, आप चीज़ों को कोरिलेट कर सकें। तो हमने ये जो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं ये हमने सॉइल प्रोफाइल के अंदर डिटेल में पढ़ी हैं चैप्टर 9 के अंदर। तो आपने अगर वो चैप्टर नहीं देखा है तो पहले आप उस चैप्टर को देख लें, उसके बाद इस चैप्टर को करेंगे तो आपको ये ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा, राइट। तो फ्रेंड्स, ये जो रेन वाटर होता है यानी बारिश का जो पानी होता है वो सॉइल की डिफरेंट डिफरेंट लेयर से होकर जाता है और जो हार्ड रॉक होती है वहाँ पर जाकर ये इकट्ठा होता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, यानी जो रेन वाटर है वो सॉइल से सीप हो हो के नीचे जा रहा है और हार्ड रॉक पर ये इकट्ठा हो रहा है, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं इनफिल्ट्रेशन, राइट। इसके बाद हमारी नेक्स्ट टर्म आती है वो है ग्राउंड वाटर, या जिसको हम एक्वीफर भी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, जो वाटर होता है वो नॉन पोरस हार्ड रॉक्स जो होती है वहाँ पर जाकर ये इकट्ठा होता है एज अ वाटर रिजर्वायर, यानी वहाँ पर पानी का पूरा का पूरा जमाव हो जाता है, यानी पूरा जल भराव वहाँ पर हो जाता है हार्ड रॉक के पास में, और ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेश वाटर होता है, प्योर वाटर होता है, राइट। तो ये जो नीचे रिजर्वायर बना है पानी का हार्ड रॉक के पास में, जहाँ पे पानी इकट्ठा हुआ है, इसी को ग्राउंड वाटर या फिर एक्वीफर कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स, ये जो टर्म्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एग्जामिनेशन के अंदर, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो ग्राउंड वाटर होता है ये बहुत ज़्यादा प्योर होता है और बहुत ज़्यादा साफ पानी होता है। इसके पीछे का रीज़न ये है क्योंकि ये जो पानी होता है ये सॉइल की बहुत सारी लेयर से गुजर कर जाता है, सीप हो होकर जाता है।
और ये जो सीपेज है, यानी कि ये जो पानी सीप हो होकर जा रहा है डिफरेंट लेयर से, वहाँ पर ये एक नेचुरल फिल्टर की तरह वर्क कर रहा है, यानी कि जो हमारी सॉइल है वो एक नेचुरल फिल्टर की तरह वर्क करती है। इसकी वजह से क्या होता है कि जो पानी होता है वो बिल्कुल साफ़ होता है, बिल्कुल प्योर होता है। इसीलिए ग्राउंड वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा साफ़ होता है और इसके अंदर बहुत सारे सॉल्यूबल सॉल्ट भी मौजूद होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, क्योंकि उन्हीं को मिनरल्स कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स, ग्राउंड वाटर जो होता है वो बहुत ज़्यादा प्योर होता है और आपने देखा होगा जहाँ पर हैंडपम्प्स होते हैं, हैंडपम्प के थ्रू ग्राउंड वाटर ही बाहर निकल कर आता है और उस पानी को आप एज it is P सकते हैं, राइट, यानी वो इतना ज़्यादा साफ़ होता है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा कि इनफिल्ट्रेशन और एक्वीफर का मतलब क्या है और ग्राउंड वाटर इतना प्योर क्यों होता है, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे वाटर टेबल के बारे में। तो फ्रेंड्स, वाटर टेबल का मतलब क्या होता है? तो फ्रेंड्स, अभी हमने ये चीज़ डिस्कस की कि एक्वीफर का मतलब क्या है, यानी कि वो हार्ड रॉक जिसके पास में जाके पानी जो है वो इकट्ठा हो जाता है, वहाँ पर रिजर्वॉयर बन जाता है पानी का, उसी को हम एक्वीफर या ग्राउंड वाटर कहते हैं। तो जब आप सॉइल को खोदते हो, यानी कि जब आप ज़मीन को खोदना शुरू करते हो, उसको डिग करना स्टार्ट करते हो, तो क्या होता है, आपको पहली लेयर जो पानी की दिखती है, यानी कि जब आप खोद रहे हो ज़मीन को, सॉइल आपने हटानी शुरू की, तो आपको क्या हुआ, पहली बार जो पानी की लेयर दिखेगी इसी को कहा जाता है वाटर टेबल, यानी कि यही वो लेयर है जहाँ से पानी जो है अब निकलना शुरू होता है। तो जो टॉप लेवल होता है ग्राउंड वाटर का, उसी को हम बोलते हैं वाटर टेबल, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स, वाटर टेबल जो होती है हर जगह पर एक जैसी नहीं होती, यानी कि ये place to place, region to region, area to area vary करती है, यानी डिफरेंट डिफरेंट होती है। किसी किसी एरिया में ये वाटर टेबल जल्दी मिल जाती है, तो किसी किसी एरिया के अंदर वाटर टेबल बहुत नीचे जाने पर मिलती है। तो उसके पीछे का रीज़न क्या है कि वहाँ पर या तो बारिश कम होती होगी या वो सूखा एरिया होगा, राइट, या फिर वहाँ पर ग्राउंड वाटर को रिचार्ज होने का प्रॉपर टाइम नहीं मिल रहा होगा, इसीलिए भी वाटर टेबल जो है वो बहुत ज़्यादा नीचे जाकर मिलती है। तो फ्रेंड्स, अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि वाटर टेबल डिप्लीशन में क्यों जा रही है, क्या रीज़न है कि वाटर टेबल जो है लगातार नीचे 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 और गहरी होती जा रही है। पहले क्या होता था, जब पहले कुएँ खोदे जाते थे या हैंडपम्प्स लगाए जाते थे तो उस टाइम पर वाटर टेबल बहुत ऊपर ही मिल जाती थी, लेकिन अभी बहुत गहरे तक भी गड्ढा करो तब भी वाटर टेबल नहीं मिल पाती है। तो उसके पीछे कारण क्या है, क्यों वाटर टेबल लगातार डिप्लीशन में जा रही है? तो friends, water table alarming rate से बहुत तेज़ी से यानी कि नीचे जाती जा रही है, डिप्लीशन में जा रही है। और ये किसी एक एरिया के अंदर नहीं हो रहा है इंडिया में, ये ऑलमोस्ट हर जगह पर हो रहा है इंडिया के अंदर, राइट। इसका मतलब ये है कि वाटर टेबल लगातार कम होती जा रही है। तो इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे का कारण ये है कि हम ग्राउंड वाटर से पानी बहुत ज़्यादा निकाल रहे हैं, लेकिन उसको रिप्लेनिश नहीं करते हैं इनफिल्ट्रेशन के थ्रू।
तो फ्रेंड्स, इसको हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझ सकते हैं। कैसे? सपोज़ करिए एक वाटर बॉटल है, यानी एक पानी की बॉटल है, और ये जो पानी की बॉटल है ये पूरी की पूरी पानी से भरी हुई है, राइट। अभी आप क्या करते हैं, आप हर बार इसमें से दो सिप वाटर ले लेते हैं, यानी दो घूंट पानी आप इसमें से पी लेते हैं और हर बार पी लेते हैं, हर दो घंटे में या एक घंटे में। लेकिन आप क्या करते हैं, इस बॉटल को भरते नहीं हैं, तो क्या होगा, एक टाइम बाद ये बॉटल जो है ये खाली हो जाएगी, यानी कि इसके अंदर का जो पानी है वो फिनिश हो जाएगा, राइट। तो बिल्कुल वही चीज़ हमारे ग्राउंड वाटर पर भी अप्लाई होती है कि जो ग्राउंड वाटर है उसमें से पानी तो बहुत तेज़ी से हम लोग निकालते जा रहे हैं, लेकिन उसको हम रिप्लेनिश नहीं होने देते हैं इन्फिल्ट्रेशन के थ्रू, और इसकी वजह से जो वाटर टेबल है वो लगातार डिप्लीशन में जाती जा रही है। तो फ्रेंड्स, वो रीज़न कौन-कौन से हैं जिसके थ्रू पानी को बहुत ज़्यादा ज़मीन से निकाला जा रहा है, वो अभी हम आने वाली स्लाइड्स के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए आपको क्या याद रखना है, मेन रीज़न वाटर टेबल का डिप्लीशन में जाने का वो ये है कि जो ग्राउंड वाटर है उसको हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं और उसको रिप्लेनिश नहीं करते हैं, इसीलिए ये जो वाटर टेबल है लगातार डिप्लीशन में जा रही है। और अगर इसको हमने टाइम के साथ ही इस प्रॉब्लम को ख़त्म नहीं किया या इसका सोल्यूशन नहीं ढूंढा तो फ्यूचर जनरेशन जो हमारी आने वाली हैं, यानी कि जो भविष्य में हमारी जनरेशन्स आएंगी, उनके लिए वाटर क्राइसिस की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, यानी कि एक सीरियस प्रॉब्लम ये वाटर क्राइसिस जो है बन सकता है, एक डेंजर प्रॉब्लम बन सकता है, राइट। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा कि वाटर टेबल का मतलब क्या होता है और ये डिप्लीशन में क्यों जा रही है। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे कि क्या कारण है कि वाटर टेबल जो है लगातार डिप्लीशन में जा रही है। तो फ्रेंड्स, इसके मल्टीपल रीजंस हैं और सबसे पहला और सबसे बड़ा रीज़न है इंक्रीज इन पॉपुलेशन। पॉपुलेशन का बढ़ना ऑलमोस्ट हर बार एक प्रॉब्लम ही क्रिएट करता है। तो ऐसा ही एक और रीज़न बन गया पॉपुलेशन कि पॉपुलेशन की वजह से वाटर टेबल लगातार डिप्लीशन में जा रही है। रीज़न क्या है कि जब पॉपुलेशन बढ़ती है तो उसकी नीड्स भी बढ़ती हैं, राइट, यानी उसकी ज़रूरतें, उसकी आवश्यकताएं बढ़ती हैं और वो डोमेस्टिक पर्पस के लिए, डोमेस्टिक नीड्स को पूरा करने के लिए पानी का यूज़ करना शुरू करते हैं और पानी का ओवर एक्सप्लॉयटेशन होता है, जिसकी वजह से वाटर टेबल लगातार डिप्लीशन में जाने लगती है, राइट। इसके अलावा नेक्स्ट कॉजेज़ क्या है, वो है इंडस्ट्रियल पॉलिसी का इंक्रीज़ होना, यानी कि लगातार इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। अब आप खुद सोचिए, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उसकी नीड्स भी बढ़ रही हैं और उसकी नीड्स को पूरा करने के लिए इंडस्ट्रीज़ को सेटअप किया जाता है, राइट। अब जब इंडस्ट्रीज़ सेटअप किया जाएगा तो इंडस्ट्रीज़ किस पर डिपेंड करती हैं? इंडस्ट्रीज़ अपने प्रोडक्शन लेवल को बढ़ाने के लिए वाटर पर डिपेंड करती हैं, राइट। वाटर क्या है, वो उसको as a raw material use करती हैं, यानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है इंडस्ट्रीज़ के लिए पानी। वो उसको एज अ कूलेंट यूज़ करती हैं, as a raw material use करते हैं, as a transport agent use करते हैं या सोर्स ऑफ एनर्जी की तरह भी उसको यूज़ किया जाता है। और इसलिए इंडस्ट्रीज़ भी बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ करने लगते हैं, राइट। और ये भी एक बहुत बड़ा कारण बनता है वाटर टेबल का डिप्लीशन में जाने का। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट रीज़न है एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पर यानी इंडिया में लगभग आज भी टू थर्ड पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर पर डिपेंड करती है अपने जीवन यापन के लिए, राइट। और एग्रीकल्चर के लिए इरिगेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी इरिगेशन के बिना एग्रीकल्चर अच्छा नहीं हो सकता, क्रॉप अच्छी ग्रो नहीं हो सकती। तो हमारे यहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ फार्मर्स जो हैं वो आज भी बारिश के ऊपर डिपेंड करते हैं इरिगेशन के लिए, यानी कि अपने पौधों की सिंचाई के लिए वो आज भी बारिश पर डिपेंड करते हैं। लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो रेन है वो इरेटिक और अनप्रिडिक्टेबल है, यानी आप नहीं बता सकते कि कब बारिश अच्छी होगी और कब नहीं होगी, राइट। तो इसीलिए किसान क्या करता है, अपनी एग्रीकल्चर डिमांड को पूरा करने के लिए, अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए या अपनी फील्ड्स को इरिगेट करने के लिए ग्राउंड वाटर पर रिलाई करता है, यानी कि ग्राउंड वाटर पर डिपेंड करता है। और इस वजह से वाटर का एक्सेसिव यूज़ होने लगता है और जो अंडरग्राउंड वाटर है वो लगातार डिप्लीशन में जाने लगता है, क्योंकि किसान जो है वो पानी अंडरग्राउंड सोर्सेज से ही लेता है, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि एग्रीकल्चर भी एक बहुत बड़ा रीज़न है वाटर टेबल के डिप्लीशन में जाने का। इसके बाद नेक्स्ट जो रीज़न है वो है लार्ज वेरिएशन इन रेनफॉल, यानी कि जो रेनफॉल होती है, जो बारिश होती है वो बहुत ज़्यादा वेरी करती है, यानी कहीं पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है और कहीं पे बहुत कम बारिश होती है। तो अगर हम इंडिया की बात करें, यानी अपने देश की बात करें, तो हमारे यहाँ पे रेनफॉल जो है स्टेट टू स्टेट बहुत ज़्यादा वेरी करती है। किसी स्टेट में तो एक टाइम पर बाढ़ आ रखी होती है तो दूसरे स्टेट में उसी टाइम पर सूखा पड़ रहा होता है, यानी इतना ज़्यादा वेरिएशन है हमारे यहाँ पे रेनफॉल का, राइट। तो कहीं कहीं पर बारिश बहुत ज़्यादा कम होती है या बिल्कुल भी नहीं होती है और उन रीजन्स में वाटर टेबल जो है वो लोअर पाई जाती है, क्योंकि वहाँ पर जो सॉइल है वहाँ पर इन्फिल्ट्रेशन कम है और जो ग्राउंड वाटर है उसको रिप्लेनिश होने का मौका ही नहीं मिला, इसीलिए वाटर टेबल जो होती है वहाँ पर बहुत ज़्यादा कम होती है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कारण जो है वाटर टेबल का डिप्लीशन में जाने का वो है अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन, यानी कि जो लगातार बहुत तेज़ी से शहरीकरण हो रहा है और जो इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ता जा रहा है, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है वाटर टेबल का डिप्लीशन में जाने का। अब आप सोच रहे होंगे कि शहरीकरण से और इंडस्ट्रियलाइजेशन से क्या ऐसा होता है कि हमारी वाटर टेबल जो है वो डिप्लीशन में जाने लगती है? तो फ्रेंड्स, जब अर्बनाइजेशन होता है या जिसको हम शहरीकरण बोलते हैं वो होता है, और जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो उसके लिए ज़मीन चाहिए होती है, राइट। उसके लिए कुछ ज़मीन का टुकड़ा चाहिए होता है, लैंड चाहिए होती है, और वो लैंड कहाँ से मिलेगी? वो मिलती है जंगलों को काट के, यानी कि बहुत बड़े लेवल पे जब पेड़ों को काटा जाता है तो ज़मीन मिलती है, यानी क्लियर ज़मीन मिलती है जहाँ पर इंडस्ट्रीज को सेटअप किया जा सकता है। इसकी वजह से क्या होता है, एक तो सॉइल इरोजन होता है। फ्रेंड्स, सॉइल इरोजन क्या होता है इसको भी हमने चैप्टर नाइन में बहुत डिटेल में पढ़ा है और बहुत अच्छे से पढ़ा है। अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप एक बार पहले उनको देख लें, जिससे कि आप यहाँ पे जब इस चैप्टर को पढ़ने लगेंगे तो आप इजीली कोरिलेट कर पाएंगे और आपकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा अच्छी होगी, राइट। तो सॉइल इरोजन भी होता है जब पेड़ों को काटा जाता है, और जब सॉइल इरोजन होता है तो सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम पड़ने लगती है, यानी सॉइल क्या करती है, पानी को होल्ड करती है, राइट। लेकिन जब सॉइल इरोड होने लगती है तो उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है वो कम हो जाती है, और जब उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाती है तो पानी भी सीप हो हो के कम ही जाएगा, यानी इनफिल्ट्रेशन कम हो पाएगा। और जब इनफिल्ट्रेशन कम होगा तो इससे क्या होगा, वाटर टेबल जो है वो हमारी लगातार डिप्लीशन में जाएगी, राइट। तो हम कह सकते हैं कि अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन भी एक बहुत बड़ा कारण है वाटर टेबल के डिप्लीशन में जाने का। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा कि क्यों वाटर टेबल लगातार हमारे डिप्लीशन में जाती जा रही है, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे पानी की कमी के बारे में कि जो वाटर स्कार्सिटी होती है वो कैसे होती है और इसका मतलब क्या है। तो फ्रेंड्स, स्कार्सिटी ऑफ वाटर को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं? ये एक ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे हमारी जो नॉर्मल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जो हमारी नॉर्मल आवश्यकताएं होती हैं, उनको भी हम सेटिस्फाई नहीं कर पाते, यानी वाटर इतना ज़्यादा इनसफिशिएंट होता है या पानी होता ही नहीं है कि हमारी जो नॉर्मल डेली नीड्स वगैरह भी हैं वो भी सेटिस्फाई नहीं हो पाती हैं, तो उसको हम बोलते हैं स्कार्सिटी ऑफ वाटर, राइट। तो यूनाइटेड नेशन ने जो रिकमेंड किया है वो ये रिकमेंड किया है कि लगभग पर्सनल यूज़ के लिए पर पर्सन को पर डे लगभग 50 लीटर वाटर चाहिए ही होता है, यानी कम से कम इतना पानी तो एक पर्सन को पर डे चाहिए ही अपने पर्सनल यूज़ के लिए। और जब इतना भी ना मिल पाए तो उसी को हम बोलते हैं वाटर स्कार्सिटी, राइट। तो फ्रेंड्स, I hope आपको वाटर स्कार्सिटी का मतलब समझ आ गया होगा। अब हम देखते हैं कुछ रीजंस, कारण क्या हैं वाटर स्कार्सिटी के, कि पानी की कमी क्यों होती है। तो हम अभी देख चुके हैं, पहला रीज़न तो होता है ओवर पॉपुलेशन, क्योंकि पॉपुलेशन जब बढ़ती है तो उसकी नीड्स भी बढ़ती हैं, और जब नीड्स बढ़ती हैं तो चीज़ों का यानी रिसोर्सेज जो होते हैं उनका एक्सप्लॉयटेशन होने लगता है, उनका ओवर यूज़ होने लगता है, राइट। इसलिए भी पानी की लगातार कमी होती रहती है। इसके अलावा एग्रीकल्चर को ओवर इरिगेट कर देना, यानी ज़रूरत से ज़्यादा उसको इरिगेट कर देना। वाटर पोल्यूशन भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि वाटर पोल्यूशन जब होता है, यानी पानी जब पॉल्यूटेड हो चुका है तो उसको हम कंज्यूम नहीं कर सकते, तो उससे भी वाटर स्कैर्सिटी जो है वो क्रिएट होती है। इसके अलावा लगातार क्लाइमेट चेंज जो हो रहे हैं, यानी कभी बारिश होती है कभी बारिश नहीं होती है, अगर होती भी है तो बहुत कम होती है, जिससे जो वाटर टेबल है वो रीप्लेनिश नहीं हो पाती, राइट। तो इसकी वजह से भी पानी की कमी होने लगती है। इसके अलावा इनडिस्क्रिमिनेट कटिंग ऑफ ट्रीज़, यानी कि लगातार पेड़ों के काटने से सॉइल इरोजन होता है और सॉइल इरोजन की वजह से सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है वो ख़त्म होने लगती है। और जब पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी ही ख़त्म हो जाएगी सॉइल की, तो पानी की कमी जो है वो बढ़ जाती है। इसके अलावा जो नेचुरल वाटर रिजर्वायर होते हैं उसको लगातार हम डिस्ट्रक्ट करते जा रहे हैं, यानी कि उसको लगातार हम बर्बाद करते जा रहे हैं, डिस्ट्रॉय करते जा रहे हैं। जैसे कि जो कच्चे रोड होते हैं या कच्ची ज़मीन होती है वहाँ पर इनफिल्ट्रेशन पॉसिबल है, लेकिन जब पक्के रोड बना दिए जाते हैं तो वहाँ पे इनफिल्ट्रेशन पॉसिबल नहीं हो पाता। और जब इनफिल्ट्रेशन होगा ही नहीं तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज कैसे होगा, राइट। और जब ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा ही नहीं तो फिर से वही चीज़ वाटर स्कार्सिटी जो है वो क्रिएट हो जाएगी। इसके अलावा poor water resource of management, यानी कि जो पानी का मैनेजमेंट है वो भी बहुत पुअर है। जैसे आप देख सकते हैं कि जो म्यूनिसिपल डिपार्टमेंट्स होते हैं उनका एक पाइप नेटवर्क होता है, वो वर्क कर रहा होता है लोगों को पानी सप्लाई करने के लिए। लेकिन क्या होता है कि कई बार इन पाइप स्ट्रक्चर्स में, यानी जो पाइप वगैरह होते हैं, इसमें लीकेज हो जाती है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पानी जो है वो वेस्ट होने लगता है, राइट। तो इसकी वजह से भी पानी की स्कार्सिटी जो है वो बढ़ती जाती है। इसके अलावा मिसयूज़ ऑफ वाटर, यानी पानी का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ करना, यानी कि जैसे आप ब्रश करें तो आपका टैप जो है वो खुला हुआ है तो उससे बहुत पानी वेस्ट हो रहा है। शावर लेना या फिर जब बर्तन धो रहे हैं उस टाइम पर भी बहुत ज़्यादा पानी जो है वो वेस्ट किया जाता है क्योंकि टैप खुला रहता है। तो ये क्या है, मिसयूज़ ऑफ वाटर है, तो इसको भी रोकना पड़ेगा। अगर इसको टाइम पे नहीं चेक किया गया तो वाटर स्कार्सिटी जो है वो बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो सकती है, बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन में पहुंच सकती है, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि स्कार्सिटी ऑफ वाटर क्या होता है और उसके कारण क्या हैं। अब हम बात करते हैं कि कैसे हम वाटर स्कार्सिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जहाँ से प्रॉब्लम अराइज होती है सोल्यूशन भी वहीं से निकलता है। तो जैसे कि हमने जो प्रॉब्लम्स पढ़ी हैं सोल्यूशन भी वहीं से निकलेगा। हमने पहली प्रॉब्लम पढ़ी थी ओवर पॉपुलेशन की, सोल्यूशन क्या होगा कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करो, जिससे कि वाटर स्कार्सिटी जो है हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, राइट। हमने देखा था वाटर पोल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण है वाटर स्कार्सिटी का, तो वाटर पोल्यूशन को हमें प्रिवेंट करना चाहिए।
मिसयूज़ हमने देखा था एक रीज़न था, तो मिसयूज़ जो है वो नहीं करना चाहिए, वेस्टेज नहीं करनी चाहिए पानी की। इसके अलावा जो बड़े-बड़े फ्लश टैंक्स होते हैं टॉयलेट्स वगैरह के अंदर, उसको रिप्लेस कर देना चाहिए स्मॉलर टैंक्स के साथ में, तो वहाँ पे भी पानी की वेस्टेज को रोका जा सकता है। इसके अलावा जो गार्डनिंग पर्पस के लिए हम पानी यूज़ करते हैं वो फ्रेश वाटर यूज़ ना करके रिसाइकलिंग वाटर जो है उसको यूज़ कर सकते हैं, राइट। जैसे कि चाय का पानी जो होता है कई बार वो वेस्ट हो जाता है, तो उसको ना फेंक कर पौधों में डाल देना चाहिए, या फिर जो मॉपिंग के बाद में जो पानी बचता है उस मॉपिंग वाले पानी को भी आप पेड़ों के अंदर डाल सकते हैं, राइट। या फिर जब बर्तन साफ़ किए जाते हैं या फिर कपड़े साफ़ किए जाते हैं तो उसका जो पानी बचता है उस पानी को हम पेड़ों में डाल सकते हैं। तो गार्डनिंग के लिए हम ऐसे पानी को यूज़ कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा रेन वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक को भी अडॉप्ट करना होगा, यानी जो बारिश का पानी है उसको भी सहेजना सीखना होगा, क्योंकि जो रेन वाटर होता है वो फ्रेश वाटर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है, इसीलिए हमें उसको कंजर्व करने का मेथड सीखने होंगे। इसके अलावा जो डैम्स, बर्न्स वगैरह बनाए जाते हैं उसमें रेन वाटर को स्टोर किया जाए। इसके अलावा अंडरग्राउंड वाटर को रिचार्ज होने का पूरा टाइम दिया जाए। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर में वाटर यूज़ होता है उसको एफिशिएंटली यूज़ किया जाए, यानी कि ओवर इरिगेशन ना किया जाए, जितनी ज़रूरत है उतना ही उसमें इरिगेशन किया जाए, जिससे हम पानी को बहुत हद तक बचा सकते हैं, राइट। इसके अलावा हम इरिगेशन में ड्रिप इरिगेशन या स्प्रिंकलर इरिगेशन जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर इरिगेशन जो होता है इसमें पानी बहुत कम यूज़ किया जाता है इरिगेशन के लिए, राइट। तो फ्रेंड्स ये कुछ मेथड हैं जिसके थ्रू हम वाटर स्कार्सिटी को दूर कर सकते हैं या कम कर सकते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि वाटर स्कार्सिटी का मतलब क्या है, कारण क्या है उसके और क्या-क्या मेथड हो सकते हैं उसको प्रिवेंट करने के, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे कि वाटर स्कार्सिटी का हमारी ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है, यानी लोगों की ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है। तो फ्रेंड्स जब पानी की कमी होने लगती है तो हमें बहुत दूर तक पानी को लेने के लिए, पानी को भरने के लिए जाना पड़ता है, क्योंकि आसपास तो पानी मिलता नहीं है, तो पानी कहीं से तो आपको जुगाड़ करना पड़ेगा, कहीं से तो आपको मैनेज करना पड़ेगा पानी को। तो पानी को लेने के लिए लंबी लंबी दूरी तक जाना पड़ता है, जिससे हमारी नीड्स जो है वो पूरी हो सके। इसके अलावा पानी को ख़रीदना पड़ता है, बहुत ज़्यादा हाई प्राइसेस पर पानी ख़रीदना पड़ता है, और जो गरीब लोग होते हैं वो तो नहीं उसको पे कर पाएंगे, वो तो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे, तो वो तो मेन स्ट्रीम से ही बाहर हो जाएंगे, राइट। इसके अलावा जब पानी की कमी होती है तो एग्रीकल्चर में भी पानी की कमी होने लगती है, यानी एग्रीकल्चर के लिए भी पानी प्रॉपर नहीं मिल पाता, और जब एग्रीकल्चर के लिए पानी प्रॉपर नहीं मिलेगा इरिगेशन पर्पज़ के लिए तो खाना नहीं बन पाएगा, फूड तैयार नहीं हो पाएगा। और जब फूड तैयार नहीं हो पाएगा तो उसका खामियाजा हर किसी को भुगतना पड़ता है, राइट। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट जो है उसका जनरेशन का स्कोप भी कम हो जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारी इंडियन इकोनॉमी जो है वो आज भी एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है। यानी हमारे यहाँ पे आज भी टू थर्ड पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर में इंगेज्ड है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि एग्रीकल्चर आज भी हमारे यहाँ के लगभग टू थर्ड लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहा है। लेकिन जब पानी ही नहीं होगा, क्रॉप अच्छी नहीं हो रही है, तो कोई भी यहाँ पर काम क्यों करेगा? तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट का स्कोप भी जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। और इसके अलावा बहुत सारे मल्टीपल रीजंस होंगे जिससे एक पूरी चेन क्रिएट हो जाती है, जिसको हम इकोनॉमिक्स के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे कि किस तरीके से एक पूरी चेन क्रिएट होती है और कैसे एम्प्लॉयमेंट पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, राइट। इसके बाद में जहाँ पे पानी की कमी होती है वो एरियाज़ हमेशा के लिए बैकवर्ड रह जाते हैं और उनको नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि पानी जब नहीं होगा तो वहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप नहीं हो पाएंगी, और जब इंडस्ट्री सेटअप नहीं होंगी तो वहाँ पर अर्बनाइजेशन कैसे होगा, वहाँ पर डेवलपमेंट कैसे होगा, राइट। तो वो जो एरियाज़ होते हैं वो हमेशा के लिए बैकवर्ड रह जाते हैं। इसके अलावा जो एनिमल्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी में भी कमी आने लगती है, क्योंकि उनको भी सर्वाइव करने के लिए पानी चाहिए होगा, और जब पानी होगा ही नहीं तो एनिमल भी प्रोड्यूस किस तरीके से करेंगे, यानी जो दूध वगैरह मिलता है हमें एनिमल से वो भी हमें मिलना बंद हो जाएगा या बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि उनकी प्रोडक्टिविटी पे भी असर पड़ेगा, राइट। इसके अलावा जो हमारा आसपास का एरिया है वो भी गंदा रहेगा, क्योंकि पानी क्लीनिंग के काम भी आता है, और जब पानी ही नहीं होगा तो हमारे आसपास गंदगी बढ़ जाएगी और उससे बीमारियां फैलनी शुरू हो जाएंगी और लाइफ जो है बहुत ज़्यादा हार्ड और मिजरेबल बन जाएगी। तो ये असर होगा हमारी ज़िंदगी पर। पानी बहुत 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 ज़रूरी है, राइट। इसीलिए इसको कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है। हमें सीखने चाहिए मेथड इसको कैसे कंजर्व कर सकते हैं, और हर पर्सन को इंडिविजुअल लेवल पर इनिशिएटिव लेना चाहिए, क्योंकि एक एक करके ही अगर हम लोग चीज़ें स्टार्ट करेंगे तभी चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी, राइट। अब हम देखते हैं कि जो प्लांट्स होते हैं उन पर क्या असर पड़ता है वाटर स्कार्सिटी का। तो फ्रेंड्स, प्लांट्स को अगर पानी नहीं मिलेगा तो वो सूख जाएंगे और प्लांट्स के अंदर क्रॉप्स वगैरह हर एक चीज़ आ जाती है, तो क्रॉप्स भी प्रॉपर नहीं हो पाएंगी और हमें फूड भी प्रॉपर नहीं मिल पाएगा। सीड्स जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे, क्योंकि सीड को जर्मिनेशन के लिए मॉइस्चर चाहिए होता है, और जब मॉइस्चर ही नहीं होगा तो सीड जर्मिनेट कैसे होंगे, और जब सीड जर्मिनेट नहीं होंगे तो प्रोडक्शन भी लेस हो जाएगा, और जितना ज़्यादा प्रोडक्शन कम होगा तो क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों पर ही असर पड़ेगा क्रॉप की, क्योंकि क्रॉप कौन सी होती हैं, क्रॉप वो होती हैं जिससे हमें खाना मिल रहा है, जैसे कि अनाज की दालें, ये सब चीज़ें जो होती हैं ये क्रॉप्स में काउंट किए जाते हैं, तो इनकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों पे असर पड़ेगा, क्योंकि पानी जब अच्छा ही नहीं मिलेगा क्रॉप्स को तो क्वालिटी पे बहुत बुरा असर पड़ेगा और पानी मिल नहीं रहा तो पौधे सूख जाएँगे तो क्वांटिटी पे तो असर होगा ही होगा, राइट। इसके अलावा फार्मर्स जो हैं फिर उनको लेस मार्केट प्राइस पर भी उनका जो प्रोड्यूस है यानी जो उनका अनाज है वो नहीं बिकेगा और फिर से फार्मर्स को ही प्रॉब्लम्स बियर करनी पड़ेंगी, प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी, राइट। तो ये असर होता है प्लांट्स पर वाटर स्कार्सिटी का। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि पानी की कमी से कितनी सारी प्रॉब्लम्स जनरेट हो सकती हैं, राइट। अब हम देखते हैं कि कैसे हम पानी को कंजर्व कर सकते हैं, कैसे हम वाटर को संरक्षित कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स वाटर कंजर्वेशन का मतलब क्या होता है? वाटर कंजर्वेशन का मतलब होता है वाइस, जुडिशियस और इकोनॉमिक यूज़ करना जितना भी पानी हमारे पास में है, यानी जितना भी हमारे पास पानी है उसको अच्छे से यूज़ करना, एक्सप्लॉइट ना करना, ओवर यूज़ ना करना, वेस्ट ना करना, उसी को हम बोलते हैं वाटर कंजर्वेशन। तो फ्रेंड्स वाटर कंजर्वेशन का मेन पर्पस क्या है, यानी मेन उद्देश्य क्या है, वो ये है कि सभी को क्लीन फ्रेश वाटर जो है वो अवेलेबल हो। तो हम कैसे वाटर को कंजर्व कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो ये होगा कि जो हमारी एवरीडे लाइफ में हम पानी का मिसयूज़ और वेस्ट करते हैं उसको हमें प्रिवेंट करना होगा, राइट। इसके अलावा जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको एनकरेज करना होगा कि वाटर को रिसाइकल करके यूज़ करें और फिर जो पानी इनका रिसाइकल्ड वाटर वगैरह जो होता है उसको इरिगेशन पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए क्योंकि जितने ज़्यादा पेड़ होंगे उतनी ही अच्छी बारिश होती है और जितनी अच्छी बारिश होती है उतना ही ग्राउंड वाटर जो है वो हमारा रिप्लेनिश होता है और हमारा ग्राउंड वाटर जो है वो बढ़ने लगता है, वाटर टेबल ऊपर आने लगती है, राइट। इसके अलावा हमें कुछ ऐसे मेथड यूज़ करने पड़ेंगे या ऐसे मेथड अडॉप्ट करने पड़ेंगे इरिगेशन के लिए जहाँ पर पानी की बर्बादी कम हो, जैसे कि ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर इरिगेशन। तो फ्रेंड्स ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर इरिगेशन क्या चीज़ें हैं ये हम नेक्स्ट क्लास के अंदर Science की बुक में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। इसके बाद में जो सीवेज वाटर होता है, यानी सीवेज का मतलब होता है लिक्विड वेस्ट, तो उसी को ट्रीट करके हमें वापस से यूज़ करना चाहिए है इरिगेशन पर्पज़ के लिए। इसके अलावा हमें water harvesting, rain water harvesting जैसे मेथड्स को एनकरेज करना चाहिए जिससे कि हमारा जो ग्राउंड वाटर है वो रिचार्ज हो और इसके अलावा पानी जो है वो भी कंजर्व हो सके। इसके अलावा जो ओल्ड प्रैक्टिसेस थी जैसे कि बाउरीज या लेक्स या पॉन्ड्स, ऐसे रिजर्वॉयर्स को एनकरेज करना चाहिए, इनको रिवाइव करना चाहिए जिससे कि जहाँ पे एक्यूट शॉर्टेज है वाटर की या वाटर टेबल बहुत डिप्लीशन में है उन जगहों पे पानी की कमी ना हो। इसके अलावा हमें ऐसी ऐसी क्रॉप्स ग्रो करनी चाहिए जो लेस वाटर कंज्यूम करें, यानी उनको अगर ज़्यादा पानी ना भी मिले तो भी वहाँ पे फसल बहुत ज़्यादा अच्छी हो। तो हमें ऐसी वेराइटीज़ जो होती हैं क्रॉप की उनको एनकरेज करना चाहिए। इसके अलावा लोगों को अवेयर करना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी में पानी का महत्व क्या है, क्या इम्पोर्टेंस है पानी का, और फ्रेंड्स, ये आपको पता होगा कि every year twenty second of March को हम लोग वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट करते हैं। और कोई भी डे सेलिब्रेट करने के पीछे रीज़न यही होता है कि हम उस पर्टिकुलर चीज़ की इम्पोर्टेंस को बता सकें लोगों को कि हमारी ज़िंदगी में उस पर्टिकुलर चीज़ का क्या महत्व है। इसीलिए वर्ल्ड वाटर डे को भी इनिशिएट किया गया, जो कि ट्वेंटी सेकेंड मार्च को एवरी ईयर सेलिब्रेट किया जाता है, ये बताने के लिए कि पानी हमारी ज़िंदगी में बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण है, राइट। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ आ गया होगा कि जो पानी है वो कितना ज़्यादा प्रीशियस रिसोर्स है, राइट। और हमें इंडिविजुअल लेवल पर इनिशिएटिव लेने होंगे जिससे कि हम पानी को कंजर्व कर सकें और जो हमारी आगे आने वाली जनरेशन्स हैं उनके लिए भी पानी की कभी कमी ना हो, राइट। तो फ्रेंड्स, आई होप ये चैप्टर आपको समझ आ गया होगा और इस चैप्टर को देखने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद आपको कोई भी डाउट आता है तो आप अपने डाउट हमसे डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज पर पूछ सकते हैं। जैसे कि आप अपने डाउट हमसे यूट्यूब की कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे। आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, हमारा Twitter हैंडल है at the rate civil section. इसके अलावा आप अपने डाउट हमें मेल भी कर सकते हैं, हमारा ईमेल एड्रेस है civilsection2018@gmail.com। इसके अलावा आप अपने डाउट हमारी वेबसाइट पर भी पुट कर सकते हैं जिसका एड्रेस है W W W dot civil section dot com. और फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि हमें हमारे वीडियोस में कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो आप हमें सजेस्ट भी कर सकते हैं। आपके सजेशंस अगर हमें सही लगेंगे तो हम उन्हें अपने आने वाले वीडियोस में ज़रूर शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।